बड़े स्टार्स की फ़िल्मों के लिए 300-400 करोड़ तो बहुत आम सी बात है। Shahrukh Khan की फ़िल्म Dunki एक बहुत ही साधारण बजट से बनी है। जी हाँ, राजकुमार हिरानी डायरेक्टेड ये फ़िल्म 100-120 करोड़ के बजट की है। फ़िल्म को अगर राजकुमार हिरानी की अब तक की बेस्ट फ़िल्मों में से बताया जाए तो इसमें कोई दो राय नहीं होगा। राजकुमार हिरानी का ब्रिलियंट डायरेक्शन और Shahrukh Khan का ग्रेस स्क्रीन पर बखूबी निखर कर आया है। फ़िल्म का कॉन्सेप्ट इलीगल इमिग्रेशन है और कहानी पंजाब से आती है। इस फ़िल्म में बोमन ईरानी आइलेट्स के टीचर बने हैं, जिनका किरदार अपने आप में ही काफ़ी मज़ेदार है। विकी कौशल भी इस फ़िल्म का हिस्सा है, लेकिन उनके किरदार को काफ़ी लिमिटेड स्क्रीन स्पेस मिला है, लेकिन वो उतने में ही अपने आप को बखूबी स्टैब्लिश कर पाते हैं। साथ ही तापसी पन्नू और विक्रम कोचर भी इस फ़िल्म का हिस्सा हैं और ये सब मिलकर Shahrukh Khan के दोस्त की भूमिका निभाते हैं। फ़िल्म के Trailer से एक्सपेक्टेशन पालकर मत जाना, क्योंकि Trailer में दिखाया गया पोर्ट्रेयल काफ़ी ऑर्डिनरी है, लेकिन फ़िल्म में आपको नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस मिलेगा, जिस पर आप पूरी तरीके से इमोशनली इन्वेस्टेड रहेंगे। रन टाइम की बात करें तो फ़िल्म 161 मिनट की है, तो फिर देर किस बात की, 2023 की one of the best film को देखना मत भूलना। अगर वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए series on OTT को फॉलो कर लीजिए।